करनाल की घरोंडा मनी राम मंडी में राधिका ज्वैलर्स की दुकान पर अग्यात महिलाएं करीब धाई लाख रुपे का जेवरो का पैकेट चुरा कर फरार हो गई जिनकी फुटेज दुकान में लगे सिसी टीवी कैमरे में कैद हो गई है गटना से घरोंडा में देशत का माहोल हैं और चर्चाओं का बाजार भी करम हैं राधिका ज्वैलर्स के मालिक आनंद जैन ने बताया कि दो अग्यात महिलाएं मूढख गरतुगान में आई और जेवर दिखाने की मांगी हमने सोचा कि करोना महामारे की वज़े से मूढखे हुए हैं उन्होंने जो भी जेवर मांगे उन्हें दिखाए इसके बाद दो महिलाएं आई और पायल दिखाने की मांगी जो दो महिलाएं पहले आई थी उन्होंने हमें धोका दे कर हमारा एक पैकेट जेवर जिसमें कान अधेर उम्र की लग रही थी जिनकी फुटेश दुकान में लगे सिस्टीवी कैमरी में भी कैद हो गई है गटना की शिकायत तुरंत पुलिस को दी गई पुलिस जाच में जुटी हुई है घरोंडा से समाधा आता विवेक राणा की रिपॉर्ट अधेर शाम 6 बजे दो मैलाएं जो पूरी तरह मुह लगे हुई थी हम यह सोर से लगे कि कोरोना की वज़े से मुह लगे हुए हैं आई और जेवर देखने की मांगी हमने उनको जो जेवर उनने मांगे वो दिखाए उन्होंने जेवर देखने के बाद दो मैलाएं और उनके साथ पिछे-पिछे वारी दुबार में एंटर गिया हमारा द्यान थो और अशार उधर डिश्टर हुआ उन्होंने आके हमार से पाहिल की डिमांड की इस दौरान उन जो पहले आई ओर तो ने थोड़ा अवें दोखा देकर हमारा एक पैकिट जेवर जिस में कानों की बाली है एक दो अमूती और समान लगबग जिसकी कीमत डाईल लाक रुपे के करीब है गायब करके और चली गई अब दुकार में सीसी टीवी कैमरे लगे हुए है जीसमें की उनकी फोटोस पर्ष्ट रूप से आई हुए चारों की और वो समान उठाते हुए भी जब अबने बाद में चेक किया तो समान उठाते हुए भी नजर आई आपने पुलिस स्थाने में सकते दी है मैंने शामपट साड़ी च्हें बजे लगबग पुलिस स्टेशन में एक एप्लिकेशन दी जो कहने लगे कि आप सुबह जो है में तरकक्ष में इसकी फिर ओनलाइन लाउज कर देंगे ऐसे ही लेटेश दोबरे पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइज, शेर और सब्सक्राइब करें हैंने वाद अपर्फेक्ट वेडिन लाउंचिंग और पार्टी राजगराना और जोती गादन अजे बीडी बैंक्वेट एंटर्प्राइब